Hello everyone, welcome back to channel. तो कैसे हैं आप लोग? I hope अच्छे होंगे। तो चलिए आज की नई क्लास की शुरुआत करते हैं। आज है डे बाईस, कल हमने कवर किया था डे इक्कीस। तो आजकल MCQs Uttarakhand MCQ series चल रहे हैं। तो स्वागत है आप लोगों का BEST NOTES TUTORIALS में। और आज हम कवर करेंगे उत्तराखंड सामान्य ज्ञान एवं सामान्य अध्ययन प्रश्न और उत्तर। उत्तराखंड के जो एग्ज़ाम चल रहे हैं उनके लिए बीस इम्पॉर्टेंट एमसीक्यूज़ मैं लेके आ रखा हूं आप लोगों के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला एमसीक्यू है और एमसीक्यू शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि आप यदि पीडीएफ लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स और फर्स्ट कमेंट में आपको व्हाट्सएप ग्रुप लिंक मिल जाएगा, वहां से आप हम हमारे साथ व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ सकते हैं। तो पहला एमसीक्यू है, उत्तराखंड के राज्य पक्षी मोनाल का प्रिय आहार क्या है? तो आप तो जानते होंगे वैसे उत्तराखंड का जो राज्य पक्षी है वो मोनाल है और उसका जो प्रिय आहार है वो है आलू। Option number B is right answer. राज्य का पक्षी मोनाल है और उसका प्रिय आहार है आलू। अगला है, राज्य पुष्प ब्रह्म कमल की कितनी प्रजातियां उत्तराखंड में पाई जाती है? ऑप्शन नंबर ए आपका है आंसर छब्बीस, बी है उनतालीस, सी है चौबीस और डी है इकतालीस। तो आपका जो इसमें सही आंसर है वो है सी चौबीस। अब उत्तराखंड का राज्य पुष्प ब्रह्म कमल है और यानी उत्तराखंड का जो राज्य पुष्प है वो ब्रह्म कमल है और उत्तराखंड में इसकी जो प्रजातियां पाई जाती हैं वो पाई जाती हैं चौबीस। अगला है, उत्तराखंड राज्य के नगर निगम का प्रमुख किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? तो ऑप्शन पढ़ेंगे हम यहाँ पे, राज्य सरकार द्वारा नियुक्त किया जाता है, राज्यपाल द्वारा नामित किया जाता है, स्थानीय जनता द्वारा निर्वाचित किया जाता है या सभासदों द्वारा निर्वाचित किया जाता है। तो इसमें जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, स्थानीय जनता द्वारा निर्वाचित किया जाता है। उत्तराखंड के राज्य नगर निगम का प्रमुख यानी कि उत्तराखंड राज्य में जो नगर निगम है वहाँ का प्रमुख स्थानीय जो लोग रहते हैं, जनता रहती है, उनके द्वारा निर्वाचित किया जाता है अपना प्रमुख। अगला है, निम्न में से उत्तराखंड राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? वैसे तो आप लोग जानते होंगे तो मैं भी बता दूं, उत्तराखंड का जो प्रथम मुख्यमंत्री था वो था नित्यानंद स्वामी जी, वो थे Nityanand Swami ji. Option number C is right answer. अगला है, स्कंद पुराण में माया क्षेत्र यानी हरिद्वार को से हिमालय तक के विस्तृत क्षेत्र को क्या कहा गया है? मानसखंड, केदारखंड, देवभूमि, उत्तराखंड। तो आपका इसमें जो सही आंसर है इन, इन इस ऑप्शन में वो है केदारखंड। स्कंद पुराण में माया क्षेत्र हरिद्वार से हिमालय तक के क्षेत्र को केदारखंड कहा गया है।
अगला है, उत्तराखंड पर शासन करने वाली प्रथम राजनीतिक शक्ति कुणिंद्र किसके समकालीन थे? तो वो थे मौर्यों के समकालीन। Option number B is right answer. Uttarakhand पर शासन करने वाली प्रथम राजनीतिक शक्ति थी जो जो थी कुणिंद वंश या कुणिंद्र आप कहेंगे, वे मौर्यों के समकालीन थे। अगला है, अल्मोड़ा में डिबेटिंग क्लब की स्थापना कब की गई थी? तो या आप इसको डिबेटिंग क्लब भी कह सकते हैं। तो वो है थी 1870 ईस्वी में। अल्मोड़ा में जो डिबोटिंग या डिबेटिंग क्लब की स्थापना हुई थी वो हुई थी 1870 ईस्वी में। अगला है, पेशावर कांड से प्रभावित होकर किसने संपूर्ण देश में गढ़वाल दिवस मनाने की घोषणा की थी? महात्मा गांधी ने, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, मोतीलाल नेहरू ने और वल्लभ भाई पटेल ने। तो मोतीलाल नेहरू आपका सही आंसर है। Option number C is right answer. Peshawar कांड से प्रभावित होकर इन्होंने मोतीलाल नेहरू जी ने संपूर्ण देश में गढ़वाल दिवस मनाने की घोषणा की थी। अगला है, निम्न में से किन सगी बहनों ने सर्वोदय का प्रचार प्रसार किया था? कुंती, कमला, कमला विद्या, वसंती सरस्वती और कमला बसंती। तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर है, कमला एवं बसंती। कमला और बसंती सगी दो बहनें थीं, उन्होंने ही सर्वोदय का प्रचार और प्रसार किया था। अगला है, निम्नलिखित में से टिहरी के प्रथम शासक कौन थे? तो सुदर्शन शाह आपका सही आंसर है। ये कई बार एग्जाम में पूछा जाता है और कई बार मैंने आपको एमसीक्यू सीरीज में भी इनका जिक्र किया है। सुदर्शन शाह आपका सही आंसर है। उत्तराखंड का राज्य पुष्प क्या है? तो उत्तराखंड का जो राज्य पुष्प है वो है ब्रह्मकमल, आपको पता होगा, ऑप्शन नंबर सी। अगला है, उत्तराखंड राज्य का नाम उत्तरांचल से उत्तराखंड कब किया गया था? ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर है, 1 जनवरी 2007 के बाद। यूँ तो आप जानते होंगे कि जब राज्य गठन हुआ था, उत्तर प्रदेश से अलग होकर अपना उत्तरांचल बना था, यानी तब हमारे राज्य का नाम उत्तरांचल था और उसके बाद यानी 1 जनवरी 2007 के बाद उत्तराखंड पड़ गया था, वो 1 जनवरी 2007 से। अगला है, उत्तराखंड राज्य की कुल 5 लोकसभा सीटों में से कितनी सीटें एससी के लिए सुरक्षित है? तो एक आपका सही आंसर है। उत्तराखंड राज्य की जो 5 सभा लोकसभा सीटें हैं उनमें से एससी के लिए एक ही सीट सुरक्षित है। अगला है, निम्न में से मोनाल किस राज्य का पक्षी है या राज्य का राज्य पक्षी है? तो आपका जो इसमें सही आंसर है वो है हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड। यूँ तो आपने सुना होगा कि उत्तराखंड का जो राज्य पक्षी है वो मोनाल है और ये उत्तराखंड के साथ साथ पड़ोसी राज्य हिमाचल प्रदेश का भी एक यानी राज्य पक्षी है मोनाल।
अगला है, उत्तराखंड राज्य के प्रथम मुख्य सचिव कौन थे? शत्रुघ्न सिंह, राकेश शर्मा, अजय विक्रम सिंह, सुभाष कुमार। तो अजय विक्रम सिंह आपका सही आंसर है, option number C is right answer. He is the first सचिव ऑफ उत्तराखंड। अगला है, निम्न में से कुमाऊं का प्रथम कमिश्नर कौन था? तो कुमाऊं का जो प्रथम कमिश्नर था वो था ई गार्डनर। अगला है, कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन 1886 में उत्तराखंड राज्य से कौन उपस्थित हुए थे? तो ज्वाला दत्त जोशी आपका इसमें सही आंसर है। कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में यानी सन 1886 में उत्तराखंड राज्य से ज्वाला दत्त जोशी जी वहाँ उपस्थित हुए थे। अगला है, निम्न में से तपोवन में किसने तपस्या की थी? तो लक्ष्मण जी ने तपोवन में तपस्या की थी। अगला है, गैरसैंण में राज्य के दूसरे विधानसभा भवन का औपचारिक शिलान्यास कब किया गया था? तो वो किया गया था आपका 14 जनवरी 2013 में। अगला है, टिहरी राज्य प्रजामंडल की स्थापना किसने की थी? श्रीदेव सुमन, बद्रीदत्त पांडे, वीरचंद्र सिंह गढ़वाले, इंद्रमणि बडोनी। तो श्रीदेव सुमन आपका सही आंसर है, option number A is right answer. Tehri राज्य प्रजामंडल की स्थापना श्रीदेव सुमन ने की थी।
तो दोस्तों आज की क्लास हमारी यहीं पे समाप्त होती है। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। आज की वीडियो आपको कैसे लगे ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। Thank you for watching, stay connected, stay blessed.